असलामु अलाइकुम तो कैसे हैं आप सब उमीद करते हूं आप सब ठीक ठाक होंगे तो एंडेव जाइका में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाने वाले एदूल अदा स्पेशल शिरकुर्मा तो चलिए बिना वक्त जाय कि इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं चलिए बिसमिल्ला बुल के शुरू करते हैं यहां पर मैंने तीन लिटर दूद की सेवई बनाएंगे और यहां पर मैंने सेवई ले लिए 100 ग्राम है और फिर हम ले ले लेंगे यहां पर मैंने लिया है बदाम, पीस्ता और चारोली जो है 50-50 ग्राम और इसको मैंने यू स्ल तो यहां पे मैंने गैस पे एक बरतन रखे इस पे मैं आट करूंगे डाई बड़े चमज गी यहां पे बने देशी गी का इस्तेवाल किया है हीतिन के अंदर हमारे बदाम पीस्ते और चारूलि और यहां पीजेस को थोड़ा भुण लेंगे तक ब्ड़न करेंने करएंगे हमारी सेवल स्टेटतों कि इसको तब थक पन नीए हो जाथ हम जो इसको ब्रावन तक है यह आपर मैंने घंवालगी हो कि हम इसको चलाते बूण लेंगे तो हमारी सेवी जुअ अच्छी तरह से बूण चुकी ए और नो दूद्ध भी अच्छी ज़ए गरम होचूक है अ lugan एट प्रकों तो यहां पर मेने सारी सेव़ यह इसके अदर एड़ कर लिए एक बर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको जो हम हाई फ्लेम पर अच्छे से पकने देंगे तो यहाँ पे हमारा शिर्कुर्मा पक रहा है अब हम इसके अंदर जो हमारी अमुल की कंडेंस्ट मिल्क एड़ कर लेंगे लगबाग 400 ग्राम है यह फिर हम इसके अंदर एड़ कर लेंगे आदी चोटी चमच इलाइची पॉडर इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और टेस्ट भी फिर हम इसको एक और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके साथ ही हम इसके अंदर एड़ कर लेंगे एक कप चीनी आप देख सकते हमारा जो शिर्खुर्मा है वो पकने लगा है अब हम इसको जो एक गैस स्लो करकर 10 मिनिट तक और पकाएंगे तो यहाँ पर हमारा 10 मिनिट हो चुका है तो हम इसको थंडा कर लेते फिर आपको बताते तो तयार है हमारा शिर्खुर्मा तो इंशाला से आप लोग भी इसको एक बार जरूर ट्राय करना और मुझे फीडबेक देना कि आपको शिर्खुर्मे की वीडियो कैसी लगती है आप लोग को यह वीडियो पसंद आई होगे अगर पसंद आई तो हमारी वीडियो को लाइक करो चले को सब्सक्राइब करो एंड शियर करो तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अल्ला हाफिज